Hello everyone, welcome back to Tastyvegrecipe. हम बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से इंस्टेंट cafe mocha. बिना किसी झंझट के बस दो मिनट के अंदर आप इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं। सबसे बेस्ट पार्ट, ये एकदम पॉकेट फ्रेंडली रेसिपी है। इसे बनाने के लिए आपको पहले से कोई भी प्रिपरेशन करने की ज़रूरत ही नहीं। बस दो मिनट के अंदर फटाफट चीज़ों को असेंबल कीजिए और आपका cafe mocha रेडी हो जाएगा। इंस्टेंट cafe mocha बनाने के लिए यहाँ पे मैंने टू टीस्पून के जितना coffee पाउडर ले लिया है। वन फोर्थ कप के जितना गर्म पानी इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमारा एक्सप्रेसो बनकर तैयार है। एक बड़ा सा बोल ले लीजिए या फिर ब्लेंडर जार ले लीजिए और उसमें ये एक्सप्रेसो डाल दीजिए। अब हम cafe mocha बना रहे हैं तो चॉकलेट फ्लेवर देने के लिए यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून के जितना कोको पाउडर ले लिया है। इसकी जगह आप चाहे तो चॉकलेट सिरप भी यूज़ कर सकते हैं। अब इस ड्रिंक में थोड़ी मिठास देने के लिए हम पिसी हुई चीनी डाल देंगे। मैंने यहाँ पे थ्री टेबल स्पून के जितना शुगर लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लीजिए आपको कितना चाहिए। के बाद ऐड करेंगे हाफ कप के जितना मिल्क। दूध एकदम ठंडा यूज़ किया है, बॉईल करके आप उसे नॉर्मल टेम्परेचर पे लाके ठंडा करके डाल दीजिए इसमें। और एकदम क्रीमी टेक्सचर लाने के लिए इसमें हम डाल देंगे फ्रेश क्रीम वन फोर्थ कप। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से ब्लेंड कर लीजिए या फिर शेकर में डाल के शेक कर लीजिए। सर्व करने के लिए मैंने ग्लास में पहले तो आइस क्यूब्स ले लिए हैं। हमारा रेडी किया हुआ cafe mocha इसमें डाल दीजिए और बिना किसी देरी के इस डिलीशियस coffee को एंजॉय कीजिए। तो अब आपको coffee पीने के लिए कैफ़े में जाने की ज़रूरत नहीं, घर पर ही एकदम डिलीशियस तरीके से इसे रेडी कर कर एंजॉय कीजिए। रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो Like, Share और Subscribe कीजिए। साथ ही bell icon को क्लिक करना भूलिएगा नहीं। Thanks for watching, bye.